तो आज हम Fspy का यूज़ करने वाले हैं, तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एडोन का भी और सॉफ्टवेयर का भी। तो सॉफ्टवेयर हम यूज़ करते हैं कैमरा मैचिंग के लिए और इसका एडोन आता है हमारे ब्लेंडर में इंस्टॉल कर लेना उसे, ताकि जो हम यहाँ पर काम करें उसको हम इंपोर्ट कर सकें अपने ब्लेंडर में। तो इसलिए हम Fspy का यूज़ करते हैं कैमरा मैचिंग के लिए और ये काम करता है सिर्फ और सिर्फ इमेज पे। तो इमेज के लिए हम क्या करेंगे, तो ये तो hdri, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, इसे डाउनलोड कर लेना। और ये हमारा Shoes का मॉडल है जो हम हमारे सीन में लगाएंगे, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, तो इसे डाउनलोड कर लेना। और यहाँ पर जो ये बिल्डिंग की video है, तो video से याद आया, अगर आप अपनी लो रिजोल्यूशन videos को हाई रिजोल्यूशन में कन्वर्ट करना चाहते हो तो मैं आप लोग के लिए लेके आया हूँ HitPaw Video Enhancer. तो HitPaw Video Enhancer एक ए आई बेस्ड सॉफ्टवेयर है जिसकी हेल्प से आप अपनी लो रिजोल्यूशन फुटेज को हाई रिजोल्यूशन फुटेज में कन्वर्ट कर सकते हो। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसे यूज कैसे करना है। तो HitPaw software open हो जाने के बाद सबसे पहले आपको अपनी video को इंपोर्ट कर लेना और video इंपोर्ट करते ही राइट साइड में आपको काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे, लाइक फेस मॉडल। तो मोड को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है शार्पन पे, और यहाँ पर जनरल डिनॉइस को हम सिलेक्ट कर लेते हैं क्वालिटी पर, ताकि कोई नॉइस हो तो उसे भी ये रिमूव कर देगा। और इसके बाद रिजोल्यूशन को आप सिलेक्ट कर लो 4K पे और इसके बाद एक्सपोर्ट पे क्लिक कर दो। तो इसके बाद पूरे दो मिनट से भी कम टाइम में ये आपकी लो रिजोल्यूशन फुटेज को हाई रिजोल्यूशन में कन्वर्ट कर देगा। तो स्क्रीन पे आप रिजल्ट देख ही सकते हो। और भी कई सारे फीचर्स अवेलेबल हैं, लाइक ए आई बैकग्राउंड रिमूवल, जिसमें अपने बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हो, मैजिक स्काई जिसका यूज करके आप अपने स्काई को रिप्लेस कर सकते हो। So link in the description, you can check out. तो यहाँ पर देख सकते हो pexel dot com पे video free of cost आपको मिल जाएगी, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। लेकिन ये तो एक video है और हमारे Fspy में खाली इमेज लगती है, तो ये कैसे करना है, तो सबसे पहले मैं देखो आफ्टर इफेक्ट में आ जाऊँगा और यहाँ पर देखो हमारी पहले ये इमेज मैंने बना के रखी हुई है, मैं बता रहा हूँ कि कैसे बनानी है आपको। तो ये हमारी video थी जो pexel dot com से डाउनलोड करी टेन एटी पी यानी फुल एच डी में। तो यहाँ पर लिया मैं इसे आफ्टर इफेक्ट में और यहाँ पर कंपोजिशन में डाल दूंगा और यहाँ पर कंट्रोल होल्ड करके जो की होती है मूव फॉरवर्ड की की उसको दबाऊंगा। तो ये देखो वन फ्रेम पे आ गया है और यहाँ पर मैं एन दबाऊंगा तो यहाँ पर हमारी टाइमलाइन बंद हो जाएगी। और इसके बाद trim comp to work area कर दूंगा तो वन फ्रेम यहाँ पर आ गया है। इसके बाद कंट्रोल एम से मैं रेंडर करूँगा और यहाँ पर जाऊँगा और यहाँ पर जेपेग सीक्वेंस कर दूंगा, पीएनजी करना चाहो कर लो, एक ही बात है, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। तो यहाँ पर ओके दबा दो और यहाँ पर तो यहाँ पर आउटपुट सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं, लाइक मैंने डेस्कटॉप कर लिया और यहाँ पर देखो रेंडर का ऑप्शन आ गया, तो रेंडर कर लो तो आपका ये एक फ्रेम निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने मेरा फ्रेम निकल के आ गया था, मैंने ये आउटपुट सेलेक्ट करा था, तो यहाँ पर मैंने उसका नेम बिल्डिंग रख लिया। तो यहाँ तक देखो हमारी सारी चीज़ें कंप्लीट हो गई कि आपको आपका इमेज सीक्वेंस में से एक एक इमेज कैसे निकालनी है, ताकि आप एक वीडियो में से एक इमेज निकाल सके और उसे Fspy में डाल के उसका इस्तेमाल करके बाद में जो हमारी कैमरा मैचिंग होगी उसे ब्लेंडर में ले जा सके। इसलिए मैंने ये प्रोसेस यूज़ किया है। तो यहाँ से हम हमारे आफ्टर इफेक्ट को बंद कर देते हैं। तो इसके बाद मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेता हूँ हमारी इमेज को Fspy में। तो Fspy ओपन करते ही आपका सीन कुछ ऐसा आएगा। तो यहाँ पर आप मेरी सेटिंग्स वगैरह देख सकते हो। तो यही सारी चीज़ें चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। तो सबसे पहले देखो नंबर ऑफ वैनिशिंग पॉइंट का मतलब होता है कि वन एक एक्सिस और दो एक्सिस। तो कोई कोई सीन होते हैं वो एक एक्सिस पे क्रिएट हो जाते हैं, उनमें दो की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन हमें यहाँ पर दो की ज़रूरत पड़ेगी, एक तो जी डायरेक्शन और एक वाई डायरेक्शन। लेकिन यहाँ पर तो आपको दिख रहा है कि एक एक्स डायरेक्शन का दिख रहा है और एक वाई डायरेक्शन दिख रहा है, तो जी तो है नहीं। तो उसके लिए क्या करना है, यहाँ पर वन पे जाके यहाँ पर पॉजिटिव जी माइनस मत करना, जी डायरेक्शन में कर लेना है। और एक दूसरा है वाई, तो वाई तो बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्ट है ही। तो इसके बाद हमें क्या करना है, ये जो आपका कर्सर दिख रहा है, एक्सिस का जो कर्सर दिख रहा है, ये बिल्कुल अच्छे से सेट होना चाहिए। जी का डायरेक्शन ऊपर होना चाहिए, वाई का इस साइड और एक्स का आगे की साइड। तो देखो अभी ये उल्टा सीधा हो रखा है, सेट नहीं है। तो क्या करना है हमें, और एक चीज़ बता देता हूँ कि जो भी दो लाइन होगी, मतलब कि जी एक्सिस हो या फिर वाई एक्सिस हो, जो जहाँ पर भी सेट होंगी उनकी जो लाइन दिख रही है आपको, ये आके आगे जाके इंटरसेक्ट हो जानी चाहिए। बिल्कुल पैरेलल तरीके से आपको सेट करनी कहीं पर भी सीन में। वो आपको प्रैक्टिस करोगे जब आप Fspy के साथ आपको चीज़ें पता चल जाएगी। तो मैंने इस इमेज को पहले से ही कर लिया था, तो मुझे पता है कि इसे कहाँ पर लगाना है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे ये Fspy काम करता है। तो यहाँ से उठा के देखो मैं इसे यहाँ पर लगा लेता हूँ और एक इस साइड लगा दूंगा बिल्डिंग के। तो अभी आपको ये इंटरसेक्ट वाली लाइन क्रिएट होती हुई नहीं दिखाई दे रही होंगी, क्योंकि अभी हमने वाई को सेट नहीं किया है। तो देखो वाई को सेट करते ही आपकी जो वो एक्सिस थी वो बनी हुई आने लग गई है। तो वाई एक्सिस हमारी यहाँ पर अच्छे से सेट कर लेनी है। अगर आप जूम करना चाहते हो, मतलब कि शिफ्ट होल्ड कर लेना आपको, और यहाँ पर इस पॉइंट को क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये जूम हो जाएगा और जहाँ पर सेट करना चाहो वहाँ पर ये सेट भी हो जाएगा। और इसके बाद इसको हमें इस बिल्डिंग के इस टॉप पे लगा लेना है। तो शिफ्ट होल्ड करके मैं इसे सेट कर लेता हूँ अच्छे से। हाँ, तो यहाँ पर ये सेट हो गया। और इसके बाद आप इसे यहाँ पर करके देख सकते हो कि जी डायरेक्शन में कितना अच्छे से सेट हो गया। यहाँ पर ले आऊँ तो यहाँ पर भी सेट है, इस बिल्डिंग पे ले आऊँ तो इस बिल्डिंग पे भी सेट है, और यहाँ पर ले आऊँ तो यहाँ पर भी अच्छे तरीके से सेट हो गया। तो हमारा सीन यहाँ तक पूरा डन हो गया। इसके बाद हमें क्या करना है, इसे सेव कर लेना है, सेव एज। तो सेव एज मैंने कर लिया था पहले से ही।
और मेरा सीन देखो यहाँ पर मैंने बिल्डिंग के नेम से सेव कर लिया है, तो Fspy की फ़ाइल यहाँ पर आ गई है। इसे अब, अब हमारे ब्लेंडर में कैसे इंपोर्ट करना है, तो ब्लेंडर ओपन कर लेता हूँ मैं। इसके बाद देखो हमारा ब्लेंडर ओपन हो गया। ए से सिलेक्ट ऑल करके मैं डिलीट कर देता हूँ और पहले मैं स्क्रीन कास्ट की को अनेबल कर देता हूँ ताकि आपको सारी कीज़ वगैरह नीचे दिखती रहे जो भी मैं यूज़ कर रहा हूँ। अगर मैं कुछ बताना भूल जाऊँ तो आप नीचे देख सकते हो वीडियो को रोक के बीच में। तो और यहाँ पर कलेक्शन को भी मैं डिलीट कर देता हूँ, इसकी कोई नीड नहीं है। तो इसके बाद मैं फाइल में जाऊँगा, यहाँ पर इंपोर्ट, और यहाँ पर देखो Fspy का ऑप्शन आ गया है। ये आपके एड ऑन इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा। तो Fspy पे क्लिक करूँगा और जहाँ पर हमारी बिल्डिंग वाली फाइल जो हमने सेव करी थी, जहाँ पर भी वो होगी, उसे आपको इंपोर्ट कर लेना है। तो यहाँ पर देखो इंपोर्ट करते ही ये कैमरा, कैमरा भी आ गया और हमारी इमेज भी लगी हुई आ गई बैकग्राउंड में। और इसके बाद मैं देखो शिफ्ट प्लस ए से यहाँ पर एक क्यूब क्रिएट कर लेता हूँ और एस देन जी, तो इसे जी डायरेक्शन में स्केल अप कर लूँगा और यहाँ पर मूव टूल को सिलेक्ट करके मैं इसके एज टू एज इसे यहाँ पर बिल्कुल अच्छे से कर लूँगा। तो यहाँ पर ये बिल्कुल एज पे आ गया है, यहाँ पे सेट हो गया। तो इसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पर देखो टैब दबा के मैं एडिट मोड में जाऊँगा और यहाँ पर ये पहले तो एज मोड में, यहाँ पर वर्टिसेस और ये फेस मोड में। तो पहले तो देखो मैं फेस मोड पे ही काम करूँगा। तो यहाँ पर इस तो पहले हमें पीछे वाला जो फेस है इसको सिलेक्ट कर लेना है। तो जो पीछे वाला फेस है इसको सिलेक्ट कर लिया मैंने और इसके बाद में ई देन एक्स, तो इसे एक्स डायरेक्शन पीछे की साइड ले जाता हूँ। तो यहाँ पर हो गया है सेट। और इसके बाद मैं यहाँ पर इसको इनेबल करके एक्सरे मोड में चला जाता हूँ ताकि मुझे सारी चीज़ें अच्छे से दिखे। तो यहाँ पर दिख रहा है कि टेढ़ा जा रहा है ऊपर की तरफ, इसे बाद में हम सेट करेंगे। तो सबसे पहले मैं सॉलिड पहले एक्सरे मोड को डिसेबल कर देता हूँ और यहाँ से इसको दोबारा से ये फेस सिलेक्ट करके आपको जी देन एक्स, तो इसे एक्स डायरेक्शन में कर लेता हूँ इंक्रीज। तो यहाँ पर सॉरी यहाँ पर अच्छे से सेट हो गया एच टू एच। तो यहाँ पर मैं इसे सेट करना चाह रहा हूँ ताकि इस लाइन पे जो देखो सेट हो जाएगी। और इसके बाद मैं इसे यहाँ से पीछे की साइड करूँगा। तो देखो हमने यहाँ पर ना एक गलती कर दी, तो मैं, मैं नहीं चाहता कि बीच में ये जो लाइन है ये आए। तो, तो मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ इन सारी चीज़ों को। सिलेक्ट होके डिलीट, डिलीट फेसेस, इसको भी डिलीट कर दूँगा, डिलीट फेसेस। और यहाँ पर जाऊँगा वर्टिसेस में और सिलेक्ट कर लेता हूँ इसे और यहाँ पर मैं F दबा दूंगा। तो F दबाते ही ये यहाँ से क्लोज हो जाएगा। और इसके बाद मैं इसको सिलेक्ट कर, सॉरी मैं फेस मोड में जाऊँगा, यहाँ से इसको सिलेक्ट करूँगा और इसके बाद मैं इसे एक्सट्रूड नहीं करूँगा। एक्सट्रूड करने से हमारी बीच में वर्टिसेस क्रिएट हो जाती है। तो मैं क्या करूँगा, जी देन एक्स, तो इसे मैं स्ट्रेच कर लूँगा खाली इस साइड, ये स्केल अप हो जाएगा मतलब। तो अब देखो कुछ भी नहीं हुआ यहाँ पर। तो अब मैं यहाँ पर फेस सिलेक्ट है ये हमारा, फेस मोड में हम आई, तो यहाँ पे मैं इसको सिलेक्ट करूँगा। अब कैमरा के एंगल पे आ जाता हूँ और इसके बाद जी देन वाई, तो इसे वाई डायरेक्शन में इस साइड इंक्रीज कर लूँगा। तो यहाँ पर देख सकते हो आप एस टू एच बिल्कुल अच्छे से ये सेट हो गया है।
हाँ, और इसके बाद यहाँ पर देखो बिल्डिंग में भी कर्व है तो हमें यहाँ पर भी कर्व बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं वर्टिसेस मोड में जाऊँगा और यहाँ पर इस वर्टिसेस को सिलेक्ट करूँगा और इसके बाद कंट्रोल बी दबाऊँगा। तो कंट्रोल बी दबाओगे और इस साइड अपने Mouse को लेके जाओगे तो यहाँ पर ये क्रिएट हो जाएगा। और इसके बाद अपने Mouse की व्हील को अगर आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर ये वर्टिसेस क्रिएट हो जाएंगी। तो यहाँ पर देखो अच्छे से ये क्रिएट हो गया है बिल्कुल। और टैब दबा के एडिट मोड से बाहर आ जाऊँगा। और इसके बाद हमें देखो यहाँ पर सारी चीज़ें क्रिएट हो गई। मैं एक्सरे मोड में चला जाता हूँ। तो एक्सरे मोड में आप देख सकते हो अच्छे से क्रिएट हो गया। और मैं पहले यहाँ पर बता रहा था कि यहाँ पर देखो जो ये एज टू एज है यहाँ पर ये सेट नहीं है, यहाँ से तो सेट है, ये पीछे से जाके यहाँ से ऊपर हो जा रहा है। तो ये कैसे सही करेंगे, तो मैं टैब दबा के एडिट मोड में जाऊँगा और यहाँ पर जाऊँगा एज मोड में और इस एज को सिलेक्ट करूँगा जी देन जी, तो ये नीचे कर लूँगा इसे। यहाँ पर ये सही हो गया बिल्कुल। और यहाँ पर नीचे वाला एज है ताकि यहाँ से कॉर्नर से भी ये सेट हो जाए, तो जी देन एक्स, तो इसे एक्स डायरेक्शन ले जाऊँगा और ये यहाँ से भी देखो बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया। तो टैब दबा के एडिट मोड से बाहर आ जाऊँगा। तो यहाँ पर ये इतना सीन हमारा अच्छे से हो चुका है। तो मैं सेव कर लेता हूँ इस फाइल को और टैब दबा के मैं एडिट मोड में दोबारा से जाऊँगा और यहाँ पर देखो मैं कंट्रोल प्लस आर दबाऊँगा और यहाँ पर एक ये वर्टिसेस क्रिएट हो जाएगी और मैं ज़ीरो दबा के कैमरा क्यूब पे आ जाऊँगा। और देखो ये बीच वाली जो वर्टिसेस है इसे सिलेक्ट करना है, तो उसके लिए क्या करना है, ऑल्ट क्लिक करके इस तरीके से सिलेक्ट कर लेना है, जी देन जी। हाँ तो, तो ये सिलेक्ट हो रहा है। अगर नहीं समझ में आया तो मैं दोबारा से बता, बता देता हूँ। ऑल्ट होल्ड रखना है आपको और इसके बाद इस जो वर्टिसेस की एज है इस पर क्लिक कर दो, तो ये पूरी चारों तरफ ये सिलेक्ट हो जाएगी। और ज़ीरो दबा के मैं कैमरा के ऊपर चला जाता हूँ तो, और यहाँ से मैं जी देन जी, तो इसे जी डायरेक्शन में थोड़ा नीचे ले जाता हूँ। तो इतना देखो मैं चाह रहा हूँ कि यहाँ तक हो, ये एज भी दिखे और यहाँ पर ये बिल्डिंग बन जाएगी। तो यहाँ तक सही है, इतना सीन हमारा हो गया। टैब दबा के मैं एडिट मोड से बाहर आ जाऊँगा। तो देख सकते हो आप बिल्कुल परफेक्टली सारी चीज़ें, कहीं पर कोई गलती तो नहीं। हाँ तो सही है। तो इसके बाद देखो मैं जाऊँगा फेस मोड में, उससे पहले मैं एक्सरे मोड को डिसेबल कर देता हूँ और यहाँ से शिफ्ट होल्ड करके इन सारे फेसेस को मैं सिलेक्ट कर लूँगा। तो सिलेक्ट हो गए। इसके बाद मैं ई दबाऊँगा, ई, तो ये जी डायरेक्शन में ही जा रहा है, तो इतना इसको कर लो बाहर की साइड और यहाँ पर इस फेस को सिलेक्ट कर लो, जी सॉरी जी देन एक्स, तो इसे एक्स डायरेक्शन में इंक्रीज़ कर लेता हूँ और इसे यहाँ से सिलेक्ट करके ई देन वाई, तो वाई डायरेक्शन में हो जाएगा। हाँ तो इस तरीके से एक्सट्रूड कर लेना है। अगर ये स्ट्रेच नहीं हो रहा था तो एक्सट्रूड कर लिया हमने। और इसके बाद देखो हमारे यहाँ पर ये स्क्रीन बनेगी।
इतनी ये स्क्रीन बनेगी। तो उसके लिए क्या करना है आपको, शिफ्ट होल्ड करके मैंने इस फेस को सिलेक्ट कर लिया और एफ थ्री दबाऊंगा, यहाँ पर सेपरेट का ऑप्शन आया तो इस पर क्लिक कर देना है। तो ये सेपरेट लेयर बन जाएगी आपकी, ताकि बाद में हम इस स्क्रीन को यहाँ से एनिमेट कर सके। तो आप देख सकते हो यहाँ से मैं इसका नेम भी देखो स्क्रीन ही रख देता हूँ, कंट्रोल ऐसे सेव कर लेता हूँ और इसे एक बार डिसेबल कर देता हूँ। और यहाँ पर देखो कोई भी फ्लोर नहीं है, हमें एक फ्लोर चाहिए। तो फ्लोर के लिए क्या करूँगा, इसको सिलेक्ट करूँगा, टैब दबा के एडिट मोड में आ जाऊँगा और इस फेस को सिलेक्ट करूँगा, शिफ्ट प्लस डी से डुप्लीकेट करके मैं इसे नीचे ले जाऊँगा। तो यहाँ पर ये सेट है, तो टैब दबा के एडिट मोड से बाहर आ जाता हूँ और यहाँ पर देख सकते हो बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया। कंट्रोल एस से मैं सेव कर लूँगा। तो यहाँ पर सारी चीज़ें होगी। तो अभी हमें क्या करना है, इसको सिलेक्ट कर लिया दोबारा। अभी यहाँ पर टेक्सचर्स वगैरह क्रिएट करने हैं, तो उसके लिए मैं यहाँ पर इस फेसेस को सिलेक्ट कर लूँगा और टेक्सचर्स में जाऊँगा, इसको भी सिलेक्ट कर लूँगा और इसको भी कर लूँगा और इसको भी कर लूँगा। तो यहाँ पर सारे फेसेस सिलेक्ट हो गए। सॉरी, इसको नहीं करना आपको, हाँ तो यहाँ पर ये भी सिलेक्ट है। यहाँ पर न्यू पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर सरफेस में जाऊँगा और यहाँ पर होल्ड आउट क्रिएट कर दूँगा और इसे कर दूँगा असाइन। तो असाइन होते ही ये टेक्सचर इसके ऊपर लग जाएगा। तो इसका नेम मैं रख देता हूँ होल्ड आउट और इसको सिलेक्ट करूँगा, अब इसको करूँगा, इसको करूँगा, इसको भी कर लेते और इसको कर लूँगा। तो यहाँ पर ये सिलेक्ट हो गया है। बाकी चीज़ें कोई सिलेक्ट करने की ज़्यादा ज़रूरत है नहीं, क्योंकि वो कैमरा में छुपी जाएंगी, वो दिखने नहीं वाली। तो इसको भी सिलेक्ट कर लो। हाँ, इतना सिलेक्ट हो गया है ये। इसके बाद मैं कैमरा के ऊपर चला जाता हूँ। हाँ, तो काफ़ी अच्छे सिलेक्ट हो गया है। इसके बाद मैं यहाँ पर प्लस के आइकन पे क्लिक कर दूंगा तो न्यू मटेरियल क्रिएट हो जाएगा यहाँ पे न्यू पे, और इसे मैं असाइन कर दूंगा। तो असाइन करती है टेक्सचर इसके ऊपर लग गया। तो मैं इसका नेम रख दूंगा मेन। तो ये मेन हो गया। टैब दबा के एडिट मोड से बाहर आ जाऊँगा और यहाँ पर सेव कर लेता हूँ। तो इतना काम हमारा हो गया है यहाँ तक। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जाऊँगा मैं रेंडर में और ईवी को मैं साइकिल्स पे कर लूँगा, GPU को CPU को मैं GPU पे, और यहाँ पर हंड्रेड हंड्रेड कर लूँगा। रेंडर में भी हंड्रेड से ज़्यादा की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली कोई, क्योंकि ज़्यादा हाई क्वालिटी रेंडर नहीं है, लेकिन दिखेगा रियलिस्टिक ही। तो इतनी सारी चीज़ें हो चुकी हैं, यहाँ पर मैं रेंडर कर देता हूँ। तो रेंडर करके ही आपको दिख रहा है कि ये बिल्कुल ब्लैक दिख रहा है और इस पर टेक्सचर्स तो देखो वाइट है लेकिन ब्लैक दिख रहा है। तो उसके लिए क्या करना है आपको, यहाँ पर हमें एक एनवायरनमेंट लगाना पड़ेगा। तो एनवायरनमेंट जैसा मैंने आप स्टार्टिंग बताया था, इसका लिंक मैं दे दूंगा, यहाँ से डाउनलोड पर क्लिक करोगे तो डायरेक्टली डाउनलोड हो जाएगा, कोई पैसे वगैरह नहीं लगने वाले। तो यहाँ से देखो कलर पे जाऊँगा और यहाँ पर एनवायरनमेंट टेक्सचर, यहाँ पर ओपन एसेट्स में जाऊँगा जहाँ पर मैंने उसे रखा है। तो ये हमारा एनवायरनमेंट टेक्सचर है, तो ये हो गया यहाँ पे। तो देखो एनवायरनमेंट क्रिएट करते ही यहाँ पर आ गया है। और इसके बाद यहाँ पर जाऊँगा फिल्म में जाके आपको ट्रांसपेरेंट कर देना है। ट्रांसपेरेंट करते ही आपका जो HDRI था वो विजिबल नहीं होगा, खाली आपके सीन में रिफ्लेक्ट करेगा। और यहाँ पर ये थोड़ा डाउन डाउन दिख रहा है, मतलब कि इसकी ओपेसिटी थोड़ी डाउन है, तो कैमरा को सिलेक्ट करो और यहाँ पर कैमरा में आ जाओ और यहाँ पर बैकग्राउंड इमेजेस और यहाँ पर ओपेसिटी है इसको इंक्रीज़ कर लो, तो ये इस तरीके से दिखेगा। और इसके बाद जो हमारा देखो Shoes का मॉडल था, ये मैंने डाउनलोड करने को बोला था आपको, तो यहाँ पर डाउनलोड थ्री डी मॉडल और यहाँ पर जी एल टी एफ फॉर्मेट में इसे डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड करने के बाद मैंने एक Shoes का यहाँ पे फोल्डर बना लिया था और इसके अंदर देखो इन सारी चीज़ों को इस तरीके से रख लेना है। और इसके बाद चलो हम, हम अब इंपोर्ट करते हैं अपने ब्लेंडर में इसको। इसके बाद यहाँ पर जी एल टी एफ फॉर्मेट और यहाँ पर एसेट्स में जाऊँगा Shoes और यहाँ पर Shoes का मॉडल है जो इंपोर्ट हो गया है। और यहाँ से मैं ये जो एम टी एस के साथ कनेक्टेड है, स्केच फैब से बाय डिफ़ॉल्ट आया है, तो यहाँ से मैं इसे देखो एस से मैं स्केल अप कर दूँगा, सॉरी are then जी पे 90 डिग्री, तो ये यहाँ पर आ गया है। मैं इसे थोड़ा बाहर की are then जी, तो इसे रोटेट कर लूँगा और यहाँ पर इसे are and then x, तो यहाँ पर आ गया। और यहाँ पर मैं इसका थोड़ा कलर चेंज करना चाह रहा हूँ, तो ये सिलेक्ट है, टेक्सचर्स में जाऊँगा और मेन हमारा सिलेक्ट है ही, तो इस पर मैं थोड़ा ब्लू कर देता हूँ इसे और यहाँ से इसकी बिल्कुल ब्राइट कर दूँगा। हाँ, तो यहाँ से आप देख सकते हो करके, तो ब्लू लाइट देखो इसके ऊपर भी थोड़ी थोड़ी गिर रही है, तो काफ़ी अच्छा मटेरियल बन के आ रहा है हमारा जो सीन है। और इसके बाद एक Shoes देखो हमें यहाँ पर लगाना है, तो लाइट की डायरेक्शन तो देखो बिल्कुल सही है, सामने की तरफ से लाइट की डायरेक्शन आ रही है, तो उसे देखने के लिए क्या करना है कि जो लाइट की डायरेक्शन बिल्कुल सही लगे, तो यहाँ पर जाऊँगा पर ट्रांसपेरेंट को डिसेबल कर दूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सन की डायरेक्शन बिल्कुल यहीं पे ही है, मतलब कि जो हमारी बिल्डिंग है आप ऐसे इमेजिन कर सकते हो, यहाँ पर बिल्डिंग है बिल्कुल सामने से लाइट पड़ रही है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारी सन की डायरेक्शन है वो बिल्कुल सही है। और इसके बाद यहाँ पर मैं दोबारा से ट्रांसपेरेंट पे क्लिक कर देता हूँ, तो ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। और इसके बाद एक Shoes हमें यहाँ पर चाहिए, तो उसके लिए क्या करना है, तो मैं सॉलिड व्यू में आ जाता हूँ, शिफ्ट प्लस ए से यहाँ पर एक क्यूब क्रिएट करो और इसको मैं यहाँ पर ले जाता हूँ और एस then जी, जी डायरेक्शन में इसे इंक्रीज़ कर लो और इसे मैं एक्स डायरेक्शन में थोड़ा पीछे ले जाता हूँ, क्योंकि करने का तो हम यहाँ पर भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत आपको एज्यूम करना पड़ेगा कि आपकी जो बिल्डिंग है वो मेन वाली तो यहाँ पे और दूसरी बिल्डिंग है वो थोड़ी पीछे है, जो कि आपको यहाँ पर दिख ही रहा है। देखो ये बिल्डिंग आगे ये पीछे, तो इस हिसाब से मैंने इसे एज्यूम करके कर लिया। तो एस then जी, तो जी डायरेक्शन में यहाँ पर हो गया है, तो एस then Y, तो वाई डायरेक्शन में हो गया है।
तो यहाँ पर ये सेट हो गया, थोड़ा सा पीछे कर कंट्रोल ऐसे मैं सेव कर लेता हूँ। इसके बाद क्या करूँगा मैं, इसको सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर जाऊँगा और यहाँ पर विजिबिलिटी में जाके मैं इसे शेडो कैचर में बदल दूंगा। और होल्ड आउट इसलिए यूज़ होता है, होल्ड आउट किसी भी चीज़ के आगे क्रिएट हो जाता है ना तो उसके पीछे की चीज़ दिखाई नहीं देती। और हम यहाँ पर यही चाहते थे कि देखो यहाँ पर जो ये चीज़ होल्ड आउट क्रिएट करी इसके पीछे की, मतलब जहाँ पर ये आगे आगे ये चीज़ ना दिखाई दे और पीछे की चीज़ दिखाई दे, तो इस तरीके से आपका जो ये बिल बोर्ड का जो भी इफेक्ट है वो क्रिएट होता है। और यहाँ पर हमें क्या चीज़, खाली शेडो कैचर कि जो भी चीज़ हम इसके ऊपर लगाएं उसकी शेडो आए। तो हम एक Shoes और इम्पोर्ट कर लेते हैं अब। तो यहाँ पर एक और Shoes आ गया, तो मैं इसे सिलेक्ट करूँगा, तो are then Y then 90, तो ये 90 डिग्री पे स्ट्रेट हो गया बिल्कुल। तो मैं पहले सॉलिड व्यू में चला जाता हूँ और इसे सेट कर लेते हैं हम। तो मैं एस से इसकी स्केल अप कर लेता हूँ इसे और इसे यहाँ पर ले जाता हूँ और ज़ीरो से मैं कैमरा के ऊपर चला जाता हूँ। आर देन किस डायरेक्शन में, आर देन एक्स, तो एक्स डायरेक्शन में इस साइड, आर देन जी, तो इस, इस पे हो गया है ये। और यहाँ से मैं रेंडर कर लेता हूँ। तो रेंडर करते ही आपको दिख रहा है कि इसकी शेडो भी इस साइड आ रही है। तो आर देन एक्स, तो एक्स डायरेक्शन में इसे इस साइड कर लेता हूँ। तो अब आपको दिखाई दे रहा है कि इस साइड देखो शेडो बन रही है, तो Shoes की भी शेडो इस साइड बन रही है, तो लाइट की डायरेक्शन तो देखो हमारी बिल्कुल सही है। तो इसके बाद हमारी रहती है स्क्रीन। तो स्क्रीन से बाहर निकल रहा है हमारा Shoes थोड़ा, तो मैं इसे मूव टूल पर जाके वाई डायरेक्शन थोड़ा इस साइड ले जाता हूँ, तो अब बिल्कुल सही है। तो स्क्रीन सिलेक्ट करो, टेक्सचर्स में जाओ, न्यू पे क्लिक करो और यहाँ पर जाके ग्लास का टेक्सचर लगा दो। तो ग्लास का टेक्सचर लगाते ही यहाँ पर ये हो गया। और यहाँ पर आपको दिख रहा है कि बिल्कुल स्मूथ नहीं है, तो हम इसे करना भूल गए थे। तो यहाँ पर इसे बिल्कुल स्मूथ के लिए शेड स्मूथ कर दो और इसे भी शेड स्मूथ कर दो। तो शेड स्मूथ करते ही आपको दिख रहा है कि कुछ दिक्कत क्रिएट हो गई है, ये थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा सा हो गया है, अच्छे तरीके से शेड स्मूथ नहीं हुआ। आपको जाना है यहाँ पे और यहाँ पर नॉर्मल्स पे जाके ऑटो स्मूथ इसे अनेबल कर देना है और इस पे भी इसे अनेबल कर देना है। तो अनेबल करते ही बिल्कुल अच्छे से हमारा शेड स्मूथ हो गया है, पहले कुछ गलत तरीके से हो रहा था। तो और मैं बता देता हूँ कि यहाँ पर देखो मैंने इसे बाहर की साइड क्यों लाया था, ता-, क्योंकि हम हमारा जो स्क्रीन है वो इसके अंदर चला जाए और जो होल्ड आउट है वो अच्छे से काम करे, इसलिए मैंने यहाँ पे करा था इसे। तो अभी देखो मैं यहाँ पर आया हूँ 40 फ्रेम पे, तो ये हमारी स्क्रीन सिलेक्टेड है। इसके बाद आई दबाऊंगा लोकेशन पे और यहाँ पर इसके बाद मैं 80 पे जाऊँगा, सॉरी 80 पे, और इसे नीचे ले जाता हूँ पूरा और यहाँ पर मैं लोकेशन पे एक और की फ्रेम लगा दूंगा। तो इसके बाद आप देख सकते हो ये एनिमेशन हमारा बन गया है यहाँ पे।
और मैं रेंडर पे जाके देख लेता हूँ। तो यहाँ पर ये एनिमेशन भी बन गया है। और इसके बाद आपको दिख रहा है कि जो ग्लास का मटेरियल है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है। तो यहाँ से मैं प्लस के आइकन पे जाऊँगा, यहाँ पर जाऊँगा शेडर एडिटर, और यहीं से हम देखो एक्सपेरिमेंट वगैरह कर सकते हैं। मैं थो-, मैंने जानबूझ के किया है कि आप थोड़ी नई चीज़ सीख पाओ। इस तरीके से ये टैब खुलता है। मैं चाहता तो मैं इसे सिलेक्ट करके यहाँ से भी कर लेता, सेम ही चीज़ खुलती। तो यहाँ से भी सेम चीज़ कर सकते हो और यहाँ से भी कर सकते हो, क्योंकि यहाँ से नोड्स वगैरह नहीं देख सकते, तो यहाँ पर आप नोड्स वगैरह देख सकते हो। तो अभी हम यहाँ से देखो इसकी रफनेस की वैल्यू के साथ थोड़ा एक्सपेरिमेंट वगैरह करेंगे। तो ये सही है। और इसकी आई ओ आर की वैल्यू को इंक्रीज डिक्रीज करके आप थोड़े थोड़ा एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। तो इसके बाद यहाँ से मैं इसे इंक्रीज़ कर लेता हूँ थोड़ा, तो यहाँ पर सही है। तो यहाँ पर एक एडिडास का लोगो आ जाता तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता। तो लोगो के लिए हम क्या करेंगे, उसको ऑनलाइन डाउनलोड करेंगे। एडिडास लोगो पीएनजी इमेजेस में जाऊँगा और यहाँ पर टूल्स में और यहाँ पे ट्रांसपेरेंट पे जाऊँगा। तो यहाँ पर एडिडास का लोगो है जो मैं ये वाला डाउनलोड कर लेता हूँ। तो ये ब्लैक है। आ, सोच रहा हूँ कि मैं ये वाला डाउनलोड कर लेता हूँ, मुझे ये वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो इसे मैं सेव एज कर लूँगा। तो ये सेव हो गया। तो अभी इसमें एक दिक्कत है, ये ब्लैक कलर का है, मुझे ये वाइट चाहिए। तो मैं इसे वाइट कैसे करूँगा, मैं आफ्टर इफेक्ट ओपन कर लेता हूँ अपना। तो हमारा आफ्टर इफेक्ट ओपन हो गया है। इसके बाद मैं इसे यहाँ पर इंपोर्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर कंपोजिशन में ले आऊँगा। तो यहाँ पर आपको ये अनेबल करके देख लेता हूँ। तो यहाँ पर देखो ये ब्लैक है, तो मैं क्या करूँगा, इस पर इफेक्ट लगा दूँगा इन्वर्ट, तो ये वाइट हो गया है। इसके बाद मैं क्या करूँगा, आगे ले जाऊँगा एक फ्रेम और एन दबा दूँगा और यहाँ पर ट्रिम कॉम्प एरिया, तो ये एक फ्रेम हो गया। और उसी तरीके से मैं इसे यहाँ से रेंडर कर लूँगा। लेकिन इस बार हमें एक सेटिंग करनी है, यहाँ पर पीएनजी सीक्वेंस में जाना है और आरजीबी प्लस अल्फा कर देना है, वरना ये, अगर आपने ये खाली आरजीबी कर दिया तो ये वाइट लोगो ब्लैक बैकग्राउंड के साथ रेंडर हो जाएगा और ब्लेंडर में आपको दिक्कत देगा। तो आरजीबी प्लस अल्फा करना है ताकि ये ट्रांसपेरेंट मोड में रेंडर होके निकले। यहाँ पर रेंडर, तो रेंडर हो गया ये। तो यहाँ पर देखो दो फ्रेम आ गए, एक को मैं डिलीट कर देता हूँ। तो ये देखो एक पीएनजी हमारी आ गई है वाइट कलर की। तो अभी हम इसे यहाँ पर इंपोर्ट करेंगे। तो फिर प्लस ए से मैं यहाँ पर इमेज, इमेज एज प्लेन, अगर ये ऑप्शन नहीं आ रहा आपके तो सिंपली आपको जाना है प्रेफरेंसेस और यहाँ पर इमेज और इंपोर्ट इमेजेस एज प्लेन, इसको अनेबल करके यहाँ से सेव प्रेफरेंसेस कर लेना। तो इसके बाद मैं यहाँ से इसे इंपोर्ट कर लेता हूँ। अभी ऑप्शन आपके आ गया होगा, हाँ ये रहा। तो मैं इसे पहले तो स्ट्रेट कर लेता हूँ, आर देन एक्स, तो ये इस डायरेक्शन में हो गया। हाँ तो R G, sorry R G minus ninety करना है आपको, तो माइनस नाइन्टी डिग्री पे हो गया।
तो काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है ये लोगो भी। और इसके बाद मैं शिफ्ट प्लस डी से डुप्लीकेट कर लेता हूँ और इसे देखो मैं आर जी माइनस नाइन्टी और इस साइड भी इस लोगो को लगा देंगे एक। तो इसे मैं दोबारा से सॉलिड व्यू में जाके ही लगाऊंगा। तो अभी हमें क्या करना है, मैं सॉलिड व्यू में चला जाता हूँ, इसको सिलेक्ट करना है, शिफ्ट होल्ड करके इसको, और इसके बाद हमारी स्क्रीन को और कंट्रोल पी से ऑब्जेक्ट कर देना है। तो इसके बाद ये एनिमेट हो जाएंगे, इसके साथ ही एनिमेट होके जाएंगे ये, आप देख सकते हो। और इसके बाद हमारा जो ग्लास है उसकी वैल्यूज़ के साथ थोड़ा बहुत हम एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं। तो इतना सही है। स्क्रीन को ऑफ कर देता हूँ। हाँ, तो ये ज़्यादा ही वाइट लग रहा है मुझे, तो इसे थोड़ा नीचे कर लूँगा और यहाँ पर मेटेलिक की वैल्यू को थोड़ा इंक्रीज़ कर दूँगा तो थोड़ा डार्क डार्क दिखाई देगा। और यहाँ से स्क्रीन को मैं एनेबल कर देता हूँ। तो अब हमारा सीन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिखाई दे रहा है। यहाँ से मैं बिल्कुल, हाँ, तो अब सही लग रहा है हमारा सीन। तो इसके बाद क्या करते हैं हम, इसको मैं यहाँ से ऑफ़ कर देता हूँ। हम आ जाते हैं इस यहाँ पे आ जाते हैं। और इसके बाद मैं क्या करूँगा, हमारा जो Shoes है ये, इसको आई लोकेशन, सॉरी इस लोक इस पे नहीं आ करना हमें, पहले मैं देख लेता हूँ कि स्क्रीन का की फ्रेम कहाँ पे ख़त्म है। तो 80 पे ख़त्म है। तो इसके बाद मैं Shoes को सिलेक्ट कर लेता हूँ, I location rotation and scale, इस पे लगा दिया मैंने की फ्रेम और मैं यहाँ पर ले आया 120 पे, और मैं इसे बाहर की साइड ले आया। और इसके बाद मैं इसे एक्स डायरेक्शन में थोड़ा सीधा कर लेता हूँ और I location rotation and scale पे की फ्रेम लगा दूंगा। आई से मैं लोकेशन रोटेशन स्केल पे एक की फ्रेम लगा दूंगा। तो यहाँ से देखो हम पूरा एनिमेशन देख सकते हैं। तो पहले ये स्क्रीन है हमारी जो नीचे जाएगी, फिर ये Shoes निकल के आया है। तो इस तरीके से आप एनिमेट कर सकते हो। तो मैं 160 फ्रेम पे इसे यहाँ पर फिनिश कर देता हूँ कि हमें इतना ही चाहिए। और देखो हमारा ये सीन पूरा रेंडर हो गया है। इसके बाद यहाँ पर देखो ट्रांसपेरेंट पे तो ये सेट है ही, ट्रांसपेरेंट पे ये सेट है ही, और यहाँ पर ये वैल्यूज़ वगैरह यही रहने देना। चाहो तो इस रेंडर को 50 कर लो क्योंकि इतने ज़्यादा की ज़रूरत है नहीं। तो 50 हो गया ये। इसके बाद आउटपुट में आ जाओ और यहाँ पर आउटपुट पे कंप्रेशन की वैल्यू को ज़ीरो कर दो। और ये ध्यान रखना कि आर जी बी ए होना चाहिए, अल्फ़ा जैसे पी एन जी को बिना ब्लैक बैकग्राउंड के रेंडर करके निकाला था ना, तो यहाँ पर भी वही है, अल्फ़ा का मतलब यहाँ पर अल्फ़ा ही है और इसको बिना बैकग्राउंड के रेंडर करके निकालना है। तो मैं इसे रेंडर कर देता हूँ।
तो एक्सेप्ट हो गया है यहाँ, मतलब कि आउटपुट हमने सेट कर दिया। और बाकी सेटिंग्स आप देख सकते हो। फाइल फॉर्मेट को पीएनजी रखो ताकि बीच में कैंसिल वगैरह हो जाए तो आपके फ्रेम उतने ज़्यादा जितने रेंडर हुए थे उतने रेंडर तो हो, आपका टाइम बर्बाद ना हो, इसलिए पीएनजी पे रख लो इसे। और ये हो गया है। इसके बाद मैं कंट्रोल एफ ट्वेल्व से रेंडर कर लेता हूँ। तो देखो ये सारे फ्रेम्स तो मैं बाद में रेंडर कर लूँगा, लेकिन यहाँ पर कुछ फाइव फ्रेम्स रेंडर हो गए। तो देखो मैं कैंसिल कर देता हूँ बीच में, और इसके बाद मैं यहाँ पर आफ्टर इफेक्ट ओपन कर लेता हूँ। और इसके बाद देखो हमारी जो वीडियो थी स्टार्टिंग में, जिस वीडियो से हमने इमेज कन्वर्ट करी थी, तो इस वीडियो को आपको यहाँ पर इंपोर्ट कर लेना और यहाँ पर कंपोजिशन बना लेता हूँ। यहाँ से मैं इसे, हाँ फिट ही है ये, इसे फुल पे कर लूँगा और यहाँ पर जाऊँगा और यहाँ पर जो पहले मैं दिखा देता हूँ। तो रेंडर करता जैसा मैंने आपको बताया था कि ये बिना बैकग्राउंड के रेंडर होके आएगा। तो यहाँ पर हमारा रेंडर है, तो ये कुछ पाँच फ्रेम रेंडर हुए हैं। तो यहाँ पर डबल क्लिक करूँगा मैं, तो मैं रेंडर वाले फोल्डर में जाऊँगा और फर्स्ट फ्रेम को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर पीएनजी सीक्वेंस को अनेबल रखना है आपको और यहाँ से इसे इंपोर्ट कर लेना है। और यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा कंपोजिशन सेटिंग, तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि जो वीडियो है वो 25 फ्रेम रेट पे है। तो आपको क्या करना है, इस फ्रेम को सिलेक्ट करना है जो आपका सीक्वेंस है, आपको जाना है इंटरप्रेट फुटेज और मेन, और यहाँ पर वही फ्रेम आपको कर देना है जो फ्रेम था, तभी आपके जो सारे फ्रेम थे वो सेट हो जाएंगे। मतलब कि हमने फाइव फ्रेम ही करें फॉर एग्जांपल, लेकिन वो 160 फ्रेम जहाँ तक जाएंगे वो सेट हो जाएंगे अच्छे से आपकी वीडियो के ऊपर। तो यहाँ पर ले आता हूँ मैं इन पाँच फ्रेम्स को। तो इसके बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये सेट हो गए अच्छे से, Shoes इसके ऊपर आ गया। इसके बाद मैं देखो न्यू पे जाऊँगा, एडजस्टमेंट लेयर, और एडजस्टमेंट लेयर पे यहाँ पे देखो लुमेट्री कलर मैं लगा दूंगा और यहाँ पर थोड़ा विजनेट क्रिएट करेंगे, मतलब कि यहाँ पर आप कलर करेक्शन कर सकते हो। यहाँ पर थोड़ा फेदर को इंक्रीज़ कर दूंगा, इसको थोड़ा मैं और इंक्रीज़ करूँगा। और इसके बाद यहाँ पर आप कर्व में जाके भी थोड़ा बहुत करेक्शंस वगैरह करना चाहो या फिर कलर ग्रेडिंग करना चाहो तो वो सब आप कर सकते हो। और उसके बाद लेट्स सपोज़ कि यहाँ तक आपके 160 फ्रेम आ रहे थे तो सेम टू सेम, लेकिन अभी तो यहाँ पर आ रहे हैं क्योंकि बाकी फ्रेम्स रेंडर नहीं है, तो यहाँ पर अब एन दबाऊंगा और यहाँ तक हमारी टाइमलाइन बंद हो जाएगी। जहाँ तक आपके फ्रेम थे वहाँ पर टाइमलाइन को बंद कर लेना और उसके बाद कंट्रोल एम से मैं रेंडर कर लूँगा। और यहाँ पर देखो इसको मैं इस पर ही रहने दूँगा और यहाँ पर आउटपुट सेट कर लूँगा। तो एक वीडियो के फॉर्म में आपका रेंडर निकल के कुछ इस तरीके से आएगा।